आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. तो यहाँ पे नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और तेल के गर्म होने के बाद इसमें एक छोटा चम्मच जीरा, साथ में आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे। इसी के साथ मैं इसमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा था मैंने। और अब इसमें मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। इसी के साथ मैं इसमें थोड़ा सा ऑर्गेनो पाउडर डाल रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। आधा छोटी चम्मच मैंने नमक डाला। पानी में जब इस तरीके से बबल्स आने लगेगा ना तो एक कप इसमें सूजी डालेंगे। और इस तरीके से लगातार चलाते हुए सूजी डालना है ताकि कोई भी लम्स ना पड़े। और बस अब लगातार चलाएँगे, थोड़ी ही देर में आप देखेंगे सूजी जल्दी से थिक होना चालू हो जाएगी। सूजी बहुत ही जल्दी पक जाती है। तो बस इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए सूजी जो है वो अच्छे से पक गई है और ये कढ़ाई भी छोड़ रही है। तो बस इसी तरीके से सूजी को पका करके तैयार करना है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, इसे निकाल लेंगे एक बड़े से बर्तन में और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और अब एक पैन में एक चम्मच सौंफ डालेंगे, साथ में काली मिर्च के कुछ दाने डालेंगे और लो फ्लेम में ना इन्हें थोड़ा सा भून लेना है। लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए भूनेंगे, बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। साथ में दो से तीन सूखी लाल मिर्च भी मैं डाल रही हूँ, बहुत ज़्यादा ये तीखी नहीं है तो आप अपने स्वाद अनुसार डालें। तो मसाले यहाँ पे भुन करके तैयार हैं, गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। इसे डालेंगे ग्राइंडिंग जार में और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, इसी के साथ में एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, साथ में दो चुटकी इसमें हींग डालेंगे। इसी के साथ में एक चम्मच इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर, साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और बस सारी चीज़ों को पीस करके हल्का दरदरा सा इस तरीके से पाउडर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे एक कप ताज़ा हरा मटर, अगर फ्रोज़न हो तो वो भी चल जाएगा। इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च, ये बहुत तीखी नहीं है, साथ में आधा इंच अदरक का टुकड़ा, आप चाहें तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। इस तरीके से दरदरा सा पीस लेंगे। अब पैन में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल के। तेल को गर्म होने देंगे और तेल के गर्म होने के बाद ना इसमें अब जो हरी मटर हमने पीस करके रखी है ना उसे डाल देंगे। तो मटर को अब इसमें दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भूनना है ताकि मटर हल्की सी भुन जाए। बाकी इसमें अभी कोई भी मसाले ऐड नहीं करने हैं, बस लगातार चलाते हुए मटर को इस तरीके से भून लेंगे। और जब मटर हल्की सी भुन जाएगी ना तो जो हमने मसाले पीस करके रखे थे ना वो डालेंगे। तो अभी मैं दो से तीन चम्मच ही डाल रही हूँ और बाद में अगर मसाला कम लगेगा तो इसे भी ऐड कर देंगे। तो अच्छे से मसाले को मटर में मिक्स कर लेंगे।
और अब इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पे मैंने लगभग चार से पाँच उबले हुए आलू लिए हैं और आलू को इस तरीके से हल्का सा मैश करके डालना है। और अब इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे। मुझे मसाला कम लग रहा है तो जो बाकी का बचा हुआ मसाला है ना, वो भी मैं इसमें डाल लूँगी। और आलू को ना अभी दो से तीन मिनट के लिए लगातार चलाते हुए अच्छे से भूनना है। और जब आलू भुन जाएँगे ना तो एक पटैटो मैसर लेंगे और उसकी हेल्प से आलू को बहुत अच्छी तरीके से आपको मैश करना है ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना रहें। तो बस इसे अच्छे से इस तरीके से मैश कर लेंगे और इसे दो मिनट के लिए और इस तरीके से भून लेंगे। अब गैस का फ्लेम बंद करेंगे और ये जो आलू और मटर वाला मसाला है ना, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो मसाले को भी साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और अब ये जो सूजी का डो हमने ठंडा होने के लिए रखा था ना, इसे अच्छे तरीके से आपको नीट कर लेना है, मसल लेना है। तो हाथों में तेल लगा के अच्छी तरीके से इस तरीके से इसे मसल लेंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। तो बस यहाँ पे ये सूजी का जो डो है ना, ये बिल्कुल तैयार हो गया है। और यहाँ पे जो आलू और मटर का मसाला है ना, ये भी ठंडा हो गया है। तो बस इसमें से थोड़ा थोड़ा सा मसाला लेंगे और इसे इस तरीके से मैं सिलेंडर का शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो बॉल्स भी बना सकते हैं। तो बस इसी तरीके से आपको सारे सिलेंडर के शेप में ये नाश्ते के लिए स्टफिंग तैयार कर लेनी है। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने सारे बना करके तैयार कर लिए हैं। और अब ये जो सूजी का डो है ना, इसमें से थोड़ा थोड़ा डो लेंगे और इस तरीके से लोई बना करके हाथों से इसे इस तरीके से फैलाना है। बहुत ही आसानी से फैल जाता है। साइड साइड से थोड़ा पतला रखिएगा, बीच में थोड़ा सा मोटा रखिएगा। और अब इसमें रखेंगे आलू और मटर वाली स्टफिंग जो हमने सिलेंडर शेप में बना करके रखी है। इसे रख करके अब चारों तरफ से बिल्कुल इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ दबाते हुए इसे आपको सील कर देना है और जो एक्स्ट्रा आटा बच जाएगा सूजी वाला तो उसे हटा देंगे। तो बस इसी तरीके से आपको सारा नाश्ता बना करके तैयार करना है। अब यहाँ पे तेल गरम होने के लिए पहले ही मैंने रख दिया था और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना तो इस नाश्ते को आपको मीडियम हाई फ्लेम में फ्राई करना है। इसे बहुत लो फ्लेम में या मीडियम फ्लेम में फ्राई ना करें, नहीं तो ये फटने लगता है। तो बस इसी तरीके से आपको जितना नाश्ता कढ़ाई में आ जाए फ्राई होने के लिए उतना डाल देंगे और इसे लगभग तीन से चार मिनट तक ना डाल करके ऐसे ही छोड़ देंगे जब तक ये हल्का सा नीचे से ब्राउन ना हो जाए। तो देखिए जब ये हल्का सा नीचे से ब्राउन सा हो जाएगा ना तो इसे इस तरीके से पलटते हुए आपको फ्राई करना है। तो बस जब एक अच्छा सा गोल्डन सा ब्राउन सा कलर आ जाएगा तब तक नाश्ते को फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पे बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता फ्राई होकर के तैयार हो गया है। इसी तरीके से आपको बाकी का नाश्ता बना करके भी फ्राई कर लेना है। तो बस इसे गर्मा गर्म अपनी मनपसंद की चटनी के साथ में सर्व करिए। नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बन करके तैयार होता है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो आप अमेजिंग किचन रेसिपीज़ को कर लें सब्सक्राइब। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। Thank you for watching video.